बीजेपी के वरिष्ठ नेता डॉक्टर विजय सोनकर शास्त्री इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, सबसे पहले सवाल मेरा यही है कि मामला क्योंकि ज्ञानवापी का है, बनारस से आपका भी कहीं ना कहीं एक बड़ा अटैचमेंट रहा है, इस मामले पे तर्क टिप्पणी मैं आपकी चाहती हूँ कि विष्णु शंकर जैन जो है इस पूरे मामले के वकील, वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि तलवार की नोक पर मस्जिद की ये लोग चर्चा कर रहे हैं, जबकि शिवलिंग के प्रमाण वहाँ मिले हैं।
देखिए, अब तलवार और इसकी बात क्या है, वहाँ तो जो भी चीज़ें थी वो सब सामने आ चुकी हैं। मस्जिद का पीछे जाकर के कोई भी सामान्य व्यक्ति भी देख सकता है कि किस तरह से बुरे ढंग से मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाया गया है। और प्रमाण भी सारे सब आ ही रहे हैं, क्योंकि मंदिर को तोड़ के बनाया गया है तो प्रमाण तो आएंगे ही आएंगे। ये तो मुस्लिम समाज की हठधर्मिता थी जो आज भी उसके लिए प्रयास कर रहे हैं। सौहार्द तो इसी में होता कि लोग हिंदू समाज को सौंप देते और अपने पूर्वजों के किए हुए गलतियों के लिए वो लोग खेद व्यक्त करते, लेकिन ये सब नहीं हो रहा है। इसके बाद भी गंगा जमुनी संस्कृति की बात की जाती है तो बड़ा अजीब सा लगता है ये।
लेकिन सर, एक सवाल यहाँ पर और निकल कर आ रहा है कि चर्चा ज्ञानवापी की होती है, मथुरा का जिक्र होता है, अयोध्या की बात होती है, लेकिन ताजमहल को लेकर एक संत है वो अब थोड़े से नाराज नजर आ रहे हैं। वो अंदर गए थे, विजिट किया उन्होंने, घूमा, और उनका ये आरोप है कि जो मुगलों की इमारतें हैं उसे सजा के रखा गया है, लेकिन जो मंदिर की तस्वीरें हैं वो शौचालय के पास लगाई गई है।
अब देखिए, ये तो अलग का विषय है, लेकिन हकीकत तो ये है कि बारहवीं सदी के बाद ये देश में जो व्यापक रूप से हिंदुओं के ऊपर अत्याचार हुआ है वो स्पष्ट रूप से अब सामने आने लगा है। किस तरह से सोमनाथ के मंदिर को तोड़ा गया था, क्या इतिहास उसे भूल सकता है क्या कर?
ओवैसी साहब को लेकर कुछ सोचते हैं आप? जिस तरीके की टिप्पणी आती है, कयामत से कयामत तक इंशाअल्लाह जैसे शब्दों का इस्तेमाल होता है, मुगलों की चर्चा की जाती है, औरंगजेब की बात आ जाती है, फिर ये सवाल पूछा जाता है कि जानकारी है आपको कि मुगलों की बीवियां कौन थी, इस तरीके की टिप्पणी करने लगे हैं और उलेमा भी कहीं ना कहीं परेशान है अब।
नहीं, ओवैसी को तो मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर थोड़ा सा भी पढ़े लिखे हों तो आगरा के लाल किले को जाकर के देखे, जहाँ स्पष्ट रूप से पत्थर पर खुदाई करके लिखा हुआ है कि अकबर की छह हजार बेगमें थीं। ये खुश होकर के भारत की नारियां उनको समर्पित नहीं हो गई होंगी। जिस तरह से अत्याचार इस देश में हुआ है, ओवैसी जैसे लोग गिरे हुए लोग हैं जो भारत के इतिहास पर राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि हकीकत तो ये है कि अगर जनहित की ये बात करते तो जनता के बीच में आकर के अपने पूर्वजों के किए हुए खुराफात को, अत्याचार को, व्यभिचार को स्वीकार करते और हिंदू समाज से माफ़ी मांगते। लेकिन अभी भी कयामत की बात कर
आपको क्या लगता है, माफ़ी का आपने जिक्र किया है, मांग लेनी चाहिए असदुद्दीन ओवैसी को माफ़ी?
बिल्कुल मांगना चाहिए, इसी में सौहार्द कायम होगा। आने वाले समय में जो करोड़ों करोड़ हिंदुओं के मन में एक, एक तरह से कटुता है जो उनके पूर्वजों ने किया है, उसके लिए माफ़ी के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है।
असदुद्दीन ओवैसी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं या धार्मिक उन्माद बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर कोई और नेता नहीं है ऐसे मामलों पे मुस्लिमों का? यही बड़ी वजह है कि असदुद्दीन ओवैसी कभी कयामत की जिक्र कर देते हैं, कभी ज्ञानव्यापी की बात करते हैं, मथुरा का जिक्र लेकर आते हैं, अयोध्या पे चर्चा करते हैं, और एक बात और कहते हैं, बाबरी के बाद दूसरी मस्जिद खत्म नहीं होने देगी।
देखिए, बाबरी के पास बाद अब तो एक तरह से देखा जाए तो वो जो गड़े हुए जो गड्ढे थे अब वो खुल रहे हैं। क्या-क्या चीज़ें गर्त में डाल दी गई हैं अतीत के, अब वो सब सामने आ रहा है। और जहाँ तक ओवैसी की बात है तो ये केवल और केवल एक हल्की ओछी राजनीति कर रहे हैं, उसके अलावा उन, उनके बातों में दम नहीं है। और यह देश कानून से चलेगा, संविधान से चलेगा। डॉक्टर अंबेडकर ने जो संविधान बनाया है उससे चलेगा, असदुद्दीन ओवैसी के विचारों से नहीं चलेगा, उनके गुमराह करने वाली बातों से नहीं चलेगा।
उन्नीस सौ इक्यानवे के एक्ट को लेकर कुछ परिवर्तन करने की कोई तैयारी, क्योंकि बार बार दुहाई उसी एक्ट को लेकर दी जाती है।
देखिए, वो उस एक्ट को अगर देखा जाए तो आ, उस एक्ट के माध्यम से ही बहुत सारी चीज़ें सामने आ सकती हैं। इसलिए परिवर्तन हो या जो कुछ भी हो, लेकिन देश में जो वास्तविकता है, इस देश में, इस देश को लंबे समय तक मजबूत नींव इसकी रखनी हो तो उसके लिए जो भी आवश्यकता उसको करने की जरूरत।
कुतुब मीनार में प्रार्थना होती थी, ऐसे कई तरीके के तथ्य रखे जा रहे हैं। एक बड़े है व्यक्ति, उनका भी कहना है कि नमाज अदा कर, किया करते थे। आपको क्या लगता है पूजा स्थल में कन्वर्ट होना चाहिए, लेकिन मामला भी कोर्ट में है?
देखिए, सच्चाई तो ये है कि बारहवीं सदी के पहले क्या भारत में इस्लाम था क्या? भारत में तो उनका तो इस्लामीकरण तो बारहवीं सदी के बाद में हुआ है। उसके पहले ये हिंदुस्तान था। और मोहम्मद बिन कासिम ये जो भारत पे अटैक किया था 712 में, 715 तक लड़ाई चली थी, ये तीन साल लगभग लड़ाई हुआ था, तो वो हिंदुस्तान पर अटैक किया था, वो इंडिया पर नहीं अटैक किया था। ये हिंदुओं का तो स्थान था ही। यहाँ पर तो चप्पे चप्पे पर मंदिर थे, चप्पे चप्पे पर प्रार्थना होता था।
और ये तो मुगलों के आने के बाद तो एक तबाही हुई है।
क्या क्या एक पार्टी स्टैंड लेगी इस चीज़ को लेकर? क्योंकि आप ही लोग कहते हैं अयोध्या, काशी, मथुरा, और फिर ये भी जिक्र उप मुख्यमंत्री कर देते हैं कि अयोध्या हो गया है, अब काशी मथुरा की बारी है। तो क्या समझ लिया जाए कि कोर्ट में जो मामला गया है परिणाम आप लोगों के हक में आएगा?
देखिए, कोर्ट तो से तो परिणाम हम लोगों के हक में आएगा ही, हिंदुओं के हक में आएगा ही। लेकिन आ, आ, और जहाँ तक अयोध्या के बाद मथुरा और काशी की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे सैकड़ों और भी चीज़ें हैं जिस उनकी भी
जहाँ जहाँ मस्जिद में मंदिर के प्रमाण मिलेंगे मस्जिदें तोड़ दी जाएगी।
तोड़ने की आवश्यकता ही नहीं है। मुस्लिम समाज को उसको सौंप देने की आवश्यकता है। देखिए, हिंदुस्तान में दो चीज़ें समझने की आवश्यकता है कि जो वर्तमान भारत में और जो वर्तमान मुस्लिम समाज का पॉपुलेशन है, ये पॉपुलेशन है क्या? All Muslim they are converted, not imported, ये विदेश से आए नहीं हैं, इसको एक ध्यान रखना होगा। और दूसरा, इस बात को भी ध्यान में रखना होगा कि हमारे देश पर विदेशी आतंकी मुसलमानों का अटैक हुआ था, यानी विदेशियों का अटैक हुआ था। ये दो चीज़ें अगर ध्यान में रहेंगी तो ये सब चीज़ें, ये सब मुद्दे का समाधान होना बहुत ही आसान होगा। लेकिन आज जो वर्तमान मुस्लिम समाज है वो ये बात समझने के लिए नहीं तैयार है। उनको ये ज़रूर समझना चाहिए कि भारत के जो भी मुसलमान हैं, चौथी पीढ़ी उनकी हिंदू
मतलब आप कह रहे हैं कि खुशी खुशी जो मस्जिद है वो मंदिर के लिए दान में दे दे।
खुशी खुशी ही देनी चाहिए थी। आप बताइए ना, मथुरा अयोध्या में जो राम मंदिर था वो तो राम के जन्म स्थान की बात थी ना। दुनिया में कहीं और राम का जन्म स्थान है क्या अयोध्या के अलावा? लेकिन क्या वो बाबर का जन्म स्थान था? उसको तो मुस्लिम समाज को अपनी समझ से, अपनी बुद्धि से दे देनी चाहिए थी। काशी की भी बात है, मुसलमान कहते हैं कि आ, वो, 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 ये जो मस्जिद है वो वो मंदिर पर नहीं बना है। अंधा कोई आदमी टो करके भी देखेगा ना तो उसको भी पता चल जाएगा कि वो मस्जिद नहीं, वो मंदिर पर को तोड़ के बनाया गया है। इसलिए अगर वो समझ बूझ करके प्यार और मोहब्बत के साथ और जो सो कॉल्ड गंगा जमुनी संस्कृति की बात करते हैं उसके तहत अगर दे देते हैं तो क्या ये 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 भी एक समाधान नहीं देखा जा सकता?
चलिए भैया, बीजेपी के नेता है और काफ़ी ज़्यादा नाराज़ नज़र आ रहे हैं। ओवैसी जी पे सीधे तौर पे धावा बोल रहे हैं और मुस्लिम समुदाय को सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं कि जहां भी मस्जिदें हैं और मंदिर के सबूत मिल रहे हैं आप उनको वापस दे दीजिए। लेकिन अभी न्यायालय पे कहीं ना कहीं लोगों को भरोसा है, यही वजह है कि न्यायालय अपने हिसाब से पूरे मामले को देख रहा है, दोनों पक्षों को सुन रहा है और फिर न्यायालय इस पे अपनी टिप्पणी करेगा। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं भावना, R9 News, Delhi.